नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर से। सीएम योगी आदित्यनाथ के गोरखपुर दौरे का आज दूसरा दिन है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने दूसरे दिन गोरखपुर मंदिर परिसर के हिंदू सेवा आश्रम में जनता दरबार लगाया, जहां दूर दराज से आए हुए सभी फरियादियों की सीएम ने एक एक कर फरियाद सुनी। साथ ही संबंधित अधिकारियों को सभी फरियादियों के मामले को जल्द से जल्द निस्तारण करने का आदेश दिया। इस दौरान कमिश्नर, जिलाधिकारी, एस एस पी सहित अन्य अधिकारी भी उपस्थित रहे। रामपुर में आजम खान के परिवार से मिलने गुरुवार शाम को आचार्य प्रमोद कृष्णम रामपुर पहुंचे, जहां उन्होंने आजम खान के परिवार से मुलाकात की और परिवार के साथ रोजा इफ्तार किया। दरअसल प्रियंका गांधी के मीडिया सलाहकार प्रमोद कृष्णम संतों की टोली के साथ आजम खान के आवास पहुंचे और इफ्तारी का सामान भेंट कर रोजा इफ्तार भी किया। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए आचार्य प्रमोद कृष्णम ने सीएम योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव पर निशाना साधा है।
मैं हिंदू मुसलमान की बात ही नहीं करना चाहता, मैं इंसान की बात करना चाहता हूँ, मैं हिंदुस्तान की बात करना चाहता हूँ। हिंदुस्तान में जमहूरियत है, डेमोक्रेसी है, प्रजातंत्र है, लोकतंत्र है। लोकतंत्र में आवाज़ उठाने का अधिकार है। तो आजम खान साहब अगर विपक्ष के नेता हैं, आजम खान साहब अगर बीजेपी के खिलाफ बोलते हैं, तो इसका मतलब ये थोड़े कि उन पर झूठे मुकदमे थोपे जाएंगे। झूठे मुकदमे थोपना बहुत बड़ा गुनाह है। इसलिए मैं बार बार इस बात को दोहरा रहा हूँ। मैं तो हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूँ uttar pradesh के मुख्यमंत्री जी को कि मुख्यमंत्री के साथ साथ वो साधु हैं, और साधु के राज में इतनी जाति, इतना जुल्म बेगुनाह इंसान पे, एक शरीफ आदमी पे, this is not fair. इस पर इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। और सारी पॉलिटिकल पार्टीज को मैं कह रहा हूँ, पूरे देश के पॉलिटिकल सिस्टम को कहना चाहता हूँ।
संभल में जुमा अलविदा की नमाज को सकुशल संपन्न कराने को लेकर के प्रशासन तैयार है। वहीं शाही जामा मस्जिद के इमाम आफ्ताब हुसैन वारसी ने नमाजियों से मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने की अपील की है। साथ ही इमाम साहब ने नमाजियों से शहर और मुल्क के अमन में सहयोग की भी अपील की।
मैं आफ्ताब हुसैन, शहर इमाम संभल, सभी शहरवासियों और नमाजियों से अपील करता हूं कि जैसा कि आर्डर मिला है कि हम लोगों को मस्जिदों के अंदर ही नमाज़ अदा करनी चाहिए और रास्ते में नमाज़ अदा न करें। और क़ुर्ब जवार के गांव वाले लोग अपने अपने गाँवों की मस्जिदों में नमाज़ अदा करें, रास्तों में नमाज़ अदा न करें और शहर की जामा मस्जिद में मस्जिद ही के अंदर नमाज़ अदा करें, आम रास्ते पर नमाज़ अदा न करें। पुरअमन तरीक़े से जो करीब में मस्जिदें हैं उसमें अंदर नमाज़ अदा करें।
कुशीनगर के फाजिलनगर सी एच सी में एक प्रसूता के परिजन से जबरन पैसा मांगने का मामला सामने आया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसके चलते स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया है। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग घटना की जांच में जुटा है।
एटा में लेखपाल शिवांगी भारद्वाज का दस हजार का रिश्वत लेते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दरअसल सरकारी भूमि पर अवैध कब्जा कराकर गेहूं की फसल लगवाई थी। एस डी एम सदर शिव कुमार सिंह ने वीडियो का संज्ञान लेते हुए आरोपी लेखपाल को सस्पेंड कर दिया है। संभल में धार्मिक स्थलों पर लगे लाउडस्पीकर हटवाने और तेज आवाज बजने वाले लाउडस्पीकर की आवाज कम कराने का सिलसिला जारी है। इस अभियान के तहत प्रशासनिक टीम ने जिले के सौ धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर हटवाए, वहीं करीब पंद्रह सौ पचास लाउडस्पीकर की आवाज को कम कराया।
जनपद संभल में शासन के निर्देशानुसार धर्मगुरुओं के साथ संवाद स्थापित करके जो धार्मिक स्थल हैं उनसे लाउड स्पीकर उतरवाने का अभियान चलाया जा रहा है। इसमें अब तक सौ से ज़्यादा स्थानों पर लाउड स्पीकर उनके धर्मगुरुओं द्वारा स्वयं से अपनी स्वेच्छा से उतारे गए हैं। कुल पंद्रह सौ पचास के करीब लाउड स्पीकर की आवाज़ उनसे बात करके कम कराई गई है। इस तरह से यह अभियान आगे आने वाले समय में भी चलता रहेगा और इसमें लगातार पुलिस व प्रशासन के साथ में धर्मगुरुओं का संवाद कायम किया जा रहा है।
कानपुर में जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने कानपुर देहात के थाना सिकंदरा क्षेत्र में अलविदा नमाज और आगामी त्योहारों के दृष्टिगत सिकंदरा पुलिस बल के साथ पैदल भ्रमण किया। साथ ही आम जनमानस से वार्ता कर सुरक्षा का भरोसा दिलाया। वहीं लाउडस्पीकर की ध्वनि के संबंध में उच्च न्यायालय के दिशा निर्देशों से अवगत कराते हुए मानक के अनुरूप ही लाउडस्पीकर लगवाने और निर्धारित ध्वनि से अधिक तेज न बजाने के लिए निर्देशित भी किया। अलीगढ़ के राजघाट रोड इलाके के एक नर्सिंग होम में देर रात प्रसव के दौरान एक महिला की मौत हो गई, जिसके बाद परिजनों ने हंगामा करते हुए अस्पताल पर लापरवाही का आरोप लगाया है। मौके पर पुलिस ने पहुंचकर जांच शुरू कर दी है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए News World India.